सो हेलो मेरे भाइयों, आप सभी लोगों का एक और नए वीडियो पे स्वागत करता हूँ। मैं आप लोगों को एक ऐसी कमाल की APN सेटिंग बताने वाला हूँ। ये 2023 की अब तक की सबसे बेस्ट APN सेटिंग होने वाली है। तो आप लोगों ने क्या करना है, वीडियो को शुरू से लेके एंड तक पूरा देखना है और जो मैं सेटिंग आप लोगों को वीडियो के एंड में बताने वाला हूँ वो भी से ज़रूर आप लोगों ने कर लेनी है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। उससे पहले मैं आप लोगों को बोलना चाहता हूँ, अगर आप लोगों को कहीं भी ये वीडियो पसंद आती है, वीडियो के बीच में या एंड में या शुरू में, तो आप लोगों ने वीडियो को कर देना है एक लाइक और चैनल को कर देना है आप लोगों ने सब्सक्राइब, बेल आइकन को कर लेना है ऑल पे, क्योंकि आप लोगों का काम तो निकल जाता है, उसके बाद आप लोग चैनल ना सब्सक्राइब करते हो ना वीडियो को लाइक करते हो ना नीचे कमेंट करके बताते हो कि आप लोगों को कितनी स्पीड मिल रही है, कैसी स्पीड मिल रही है। वो सब चीज़ें भी तो मुझे पता होनी चाहिए मेरे भाइयों कि आप लोगों को कितना फ़ायदा हो रहा है, ताकि मैं आप लोगों के लिए अगली वीडियो और भी मेहनत करके बनाऊँ। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले भाइयों इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लिया करो यार, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। फिर तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे।
तो मेरे भाइयों मोबाइल के होम स्क्रीन पे मैं आ चुका हूँ, साइड में आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। आप लोगों ने अब यहाँ पे से सेटिंग एक एक करके ध्यान से समझ लेना, वीडियो को स्किप करके जल्दबाजी में मत देख लेना भाइयों, नेट नहीं चलेगा उसके मैं मैं कोई गारंटी नहीं लेता। अगर मेरी सेटिंग पूरी तरीके से और पूरा वीडियो देखते हो, इसे कहता हूँ मेरे भाइयों, आप लोगों की नेट स्पीड बहुत ज़्यादा इंक्रीज होने वाली है, क्योंकि अब तक की बेस्ट APN सेटिंग मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो चलिए आप लोगों को इसके लिए क्या करना हो, मोबाइल की स्क्रीन पर आ गया हूँ। आप लोगों ने सबसे पहले सेटिंग पे जाना है, सेटिंग पे जाने के बाद मोबाइल नेटवर्क में जाना है, उसके बाद आप लोगों ने सिम में जाना है। सिम में जाने के बाद आप लोगों को एक सेटिंग मिल जाती है यहाँ पे एस एस पॉइंट नेम की, आप लोगों ने इस पर टैप करना है। ऊपर आप लोगों को प्लस का आइकन मिलता है, इस पर टैप कर लेना है। इस पर टैप करेंगे तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि आप लोगों के सामने एक पूरा एक फॉर्म ओपन ओपन करके आ जाएगा। अब यहाँ पे वो सेटिंग बनानी है एक एक करके, जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो आप लोगों ने वीडियो को यहाँ पे से बिल्कुल मेरे भाइयों मेरे कहने से स्किप मत करना भाइयों, क्योंकि आप लोग एक भी वर्ड ऊपर नीचे कर देते हो ना तो उसके बाद स्पीड आप लोगों को इसीलिए अच्छी नहीं मिलती है। तो आप लोगों ने ये ध्यान से देख लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे एक एक करके मैं बता देता हूँ। सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे मिलता है नेम, आप लोगों को नेम पे टैप करना है और आप लोगों ने यहाँ पे कैपिटल में पहला वर्ड लिखना है, ठीक है। जो मैं लिख रहा हूँ कैपिटल में स्पीड लिखा है मैंने, उसके बाद स्पेस देना है, फिर आप लोगों ने बोट लिखना है। मैंने इसमें भी जो पहला वर्ड है वो बी कैपिटल है, उसके बाद फिर स्पेस देना है, फिर आप लोगों ने ए आई लिख लेना है, उसके बाद फिर स्पेस देना है, उसके बाद आप लोगों ने अल्ट्रा लिख लेना है, ठीक है। आप लोगों ने अल्ट्रा लिख लेना है, अल्ट्रा लिखने के बाद फिर स्पेस देना है, फिर आप लोगों ने यहाँ पे लिख लेना है फाइव और कैपिटल में जी, ठीक है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं स्पीड में एस कैपिटल है, बी में बोट में बी कैपिटल है, ए आई में ए कैपिटल है, अल्ट्रा में जी you capital है और फाइव जी में जी कैपिटल है, ठीक है। आप लोगों ने नेम में ये पूरे तरीके से भर लेना, अच्छे से देख लो यहाँ पे, ठीक है मेरे भाइयों। उसके बाद आ जाएगी APN सेटिंग मेरे भाइयों। APN सेटिंग में आप लोगों ने क्या करना है, यहाँ पे ये सभी सिमों में वर्क करने वाली है, पहले बता रहा हूँ एस बी, ठीक है। अब यहाँ पे एट द रेट लिख लेना है। एट द रेट लिखने के बाद आप जो भी कंपनी का सिम यूज़ करते हो, सपोज करो आप लोग एयरटेल का यूज़ करते हो तो यहाँ पे आप लोगों ने लिखना है एयरटेल फाइव जी, ठीक है। अगर आप लोग वी आई का सिम यूज़ करते हो तो आप लोगों ने लिखना है यहाँ पे वी आई फाइव जी। अगर आप जियो का सिम यूज़ करते हो तो आप लोगों ने यहाँ पे लिखना है जियो फाइव जी, ठीक है। आप लोगों ने ये लिख लेना है सारा स्मॉल लेटर में, दोबारा से देख लो, दोबारा से बता रहा हूँ। APN में आके आप लोगों ने एस बी लिखना है, स्मॉल लेटर में एट द रेट लिखना है। एयरटेल वाले हैं तो एयरटेल फाइव जी लिखना है, जियो वाले हैं तो जियो फाइव जी लिखना है, और वी आई वाले हैं तो वी आई फाइव जी लिखना है, ठीक है। उसके बाद आप लोगों ने नीचे करना है, उसके बाद यहाँ पे प्रॉक्सी की सेटिंग मिल जाती है, आप लोगों ने नॉट सेट रहने देना है। पोर्ट की सेटिंग मिलती है नॉट सेट. उसके बाद यूज़र नेम पे आ जाना है, यूज़र नेम पे आप लोगों ने यहाँ पे लिखना होगा एस बी 2023। अब ये सेटिंग जो यहाँ ये है, ये एयरटेल वाले भी लिखेंगे और वी आई भी यही लिखेंगे, सिर्फ एयरटेल और वी आई वाले यहाँ पे चेंज करेंगे APN वाले में, ठीक है। बाकी सब कुछ सेम रहने वाला है, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को पासवर्ड मिलेगा, पासवर्ड नॉट सेट. उसके बाद सर्वर मिलेगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग, यहाँ पे आप लोगों को लिखना है डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट कैपिटल में जी और उसके बाद आप लोगों ने लिख लेना है गूगल डॉट कॉम, ठीक है मेरे भाइयों। गूगल डॉट कॉम आप लोगों ने लिख लेना है, चाहे वी आई हो, चाहे एयरटेल हो, चाहे जियो हो, ठीक है। उसके बाद आप लोग नीचे करेंगे M M S C, M M S proxy not set, M M S port not set, उसके बाद एम सी सी, ये आप लोगों का एरिया कोड है, मत छेड़ना जो भी आ रहा होगा, ठीक है। उसके बाद एम एन सी, ये भी मत छेड़ना, ये भी आपका एरिया कोड है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आता है ऑथेंटिकेशन टाइप, ठीक है। आप लोगों ने इस पर क्लिक करना है, आप लोगों को लास्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना, पी ए पी पैप और सी एच ए पी चैप। अब यहाँ पे मैं पहले आप लोगों को बता दूँ, अगर आप लोगों का कोई पुराना मोबाइल है जिसमें आप लोग ये सेटिंग कर रहे हो, अगर इनकेस वो सेटिंग नहीं होती ना मेरे भाइयों, तो जो जो सेटिंग आप लोगों को मैं यहाँ पे बता रहा हूँ सिर्फ वो वो भर लेना और जो नहीं भरी जाती उसे छोड़ देना, ठीक है, और बाकी सब भर लेना, ठीक है। भरने के बाद बताऊंगा आगे क्या करना है। उसके बाद आप लोगों ने APN टाइप मिलेगा, छोड़ देना है। APN प्रोटोकॉल मिलेगा, इस पर क्लिक करके आप लोगों को लास्ट वाला I P V four, I P V six आप लोगों ने ये सेलेक्ट कर लेना है। फिर रोमिंग प्रोटोकॉल मिलेगा, इसमें भी आप लोगों ने लास्ट वाला सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पे मिल जाता है आपको बी आर आर की सेटिंग। बी आर आर की सेटिंग बताने से पहले मेरे भाइयों, जिन पे पुराना मोबाइल है उनके मोबाइल में सारी सेटिंग खुलती है या नहीं खुलती, ढंग से चलता है या नहीं चलता, आप लोगों ने जो जो सेटिंग आप लोगों को यहाँ पे मिलती है वो सारी सेटिंग आप लोगों ने भर लेनी है, ठीक है। जिन पे नया मोबाइल है उन पे तो सब चलेगा, सब कुछ लिख जा सकता है, ठीक है। जो पुराने मोबाइल वाले हैं उनके लिए बता रहा हूँ। अब बी आर आर की सेटिंग बताने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं, ये सारी सेटिंग मैंने एज इट इज़ उठा के अपने इंस्टाग्राम के अबाउट सेक्शन में डाल दी है। किसी को अगर वहाँ से चाहिए तो वहाँ से जाके इस सेटिंग को ले जाके आप लोग कॉपी कर लेना वहाँ से, और ले जाके आप लोग अपने APN में आके भर सकते हो, तो आप लोगों को ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी लिखने में और देखने में, ठीक है। अब आपको यहाँ पे मैं बी आर आर सेटिंग बता देता हूँ। इस पर क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करने के बाद नॉट स्पेसिफाइड पे क्लिक कर लेना, इस पर एल टी सेलेक्ट कर लेना, एज सेलेक्ट कर लेना, जी पी आर एस सेलेक्ट कर लेना और यू एम टी एस, ये चार सेलेक्ट कर लेना। और जिसमें सेलेक्ट सारे नहीं होते वो एल टी सेलेक्ट कर सकता है, और एल टी भी सेलेक्ट नहीं होता तो वो नॉट स्पेसिफाइड पे ही रहने देना, ठीक है, पुराने मोबाइल वाले। और वैसे अगर हो जाता है तो सारे सेलेक्ट कर लेना जो मैंने बताए हैं, और नहीं होता तो एल टी सेलेक्ट करना, और एल टी भी नहीं होता तो नॉट स्पेसिफाइड, ठीक है। उसके बाद आप लोगों ने बैक आना है। बैक आने के बाद मेरे भाइयों आप लोगों ने ऊपर से इसे सेव कर देना है। सेव करने के बाद मेरे भाइयों आपकी ये सेटिंग यहाँ पे बन के आ जाएगी।
आप लोगों ने सिंपल सा इस पर टैप कर देना। टैप करने के बाद ये आप लोगों का नेट चला जाएगा, दोबारा से आप लोगों का नेट आएगा। अब आप लोगों ने क्या करना है, बैक आ जाना है। बैक आने के बाद मेरे भाइयों आप लोगों को पहले मैं यहाँ पे स्पीड टेस्ट करके दिखा देता हूँ, ताकि आप लोगों को ये ना लगे कि भाई ये कुछ भी बता रहा है और स्पीड कुछ आ नहीं रही है, ठीक है। तो यहाँ पे आएंगे हम क्रोम में, पे स्पीड टेस्ट मीटर खोल लेंगे। स्पीड टेस्ट मीटर मैं आप लोगों के सामने खोल लेता हूँ। यहाँ पे मेरा नेटवर्क सेलेक्ट हो रहा है उस
तो यहाँ पे आप लोग स्पीड देख लेना मेरे भाइयों, आप लोगों को कितनी की मिलने वाली है। यहाँ पे 33-34 एमबीपीएस की आप लोगों को स्पीड मिलने वाली है। अगर आप लोगों को स्पीड 1 एमबीपीएस, 2 एमबीपीएस की मिल रही थी तो ये सेटिंग कर लो, आप लोगों को 30 एमबीपीएस की स्पीड कहीं भी आसानी से मिल जाएगी, ठीक है। तो I hope मेरे भाइयों आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया। पसंद आया तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना, ठीक है।